हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मेरा नाम है मूसा और इस video में हम Texmo motor का rewinding करेंगे। ये water pump है जो हम नल पे यूज़ करते हैं, नल के लिए motor आता है ये यूज़ में। तो ये वाइंडिंग का जो है Part 1 है। इस वाले पार्ट में हम Running Winding इंस्टॉल करेंगे और मैंने आपको इस वाइंडिंग डाटा दिया है इसमें पूरा A to Z, और वाइंडिंग के कनेक्शन किस तरह लेते हैं मैंने आपको सब A to Z इसमें बताया है। तो आप वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। तो ये जो motor है हमारा जल चुका है, तो हम इसे कर लेते हैं ओपन। तो motor ओपन कर लेते हैं और ये motor जलने का जो कारण है वो पानी गया इसमें, इस वजह से ये motor जो है वो पूरा जल चुका है। इस साइड तो आपको अच्छे से अच्छा दिख रहा होगा, लेकिन ये motor ये तो सामने का साइज़ है ना, साइड है ना, तो इसलिए अच्छा दिख रहा है आपको, लेकिन पीछे से देखिए ये पूरा भस्ट हो चुका है, मतलब यहाँ पे पानी गया था थोड़ा, तो ये पूरा वाइंडिंग जल चुका है। तो हमें जो ये जितना वाइंडिंग दिख रहा है इस वाइंडिंग को बाहर निकाल देना है, ताकि हम इसके टर्न्स वगैरह सब डाटा इसका नोट कर ले अपने नोटबुक पे। तो ये इस motor की नेम प्लेट है, जो कि ये Texmo Company का motor है। अब हम इसके जो वाइंडिंग है वो पूरी बाहर निकाल देना है और मैं आपको पूरी वाइंडिंग बाहर निकाल देने के बाद आप बताता हूँ स्टेटर इसका, और इसमें फिर हम पेपर पुराएंगे, ठीक है। तो चलिए इसे मैं निकाल देता हूँ बाहर।
दोस्तों हम इसके बारे में थोड़ी सी बेसिक इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं। ये motor Texmo Company का है, 0.5 HP का motor है ये, और कैपेसिटर जो है इसमें 12.5 MFD का लगता है, 12.5 MFD का। तो हम इसका rewinding करेंगे। तो मैं इसका आपको स्लॉट साइज़ बता देता हूँ, और मैंने आपको वाइंडिंग डाटा भी दिया है इसके video में, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए। और वाइंडिंग मैंने A to Z बताया आपको, कनेक्शन किस तरह लेना है हर चीज़। तो मैं हम इसका स्लॉट साइज बता देता हूँ आपको। इसका जो स्लॉट साइज़ है वो 7 सेंटीमीटर है। जो स्लॉट है इसका है 7 सेंटीमीटर लंबा है। अब हमें इसके अंदर ना PVC paper लगा देना है, जो 24 स्लॉट है इसके अंदर पूरे टोटल। तो इस तरह से आपको पेपर बना लेना है काट के इस तरह से, और ये पूरे स्लॉट में बिठाना है। देखिए इस तरह से पीछे से आपको मोड़ देना है, जिस तरह मैंने इसे मोड़ा है। तो मैं इसे बिठाता हूँ, चलिए।
तो पेपर बिठाने के लिए लगता है टाइम दोस्तों, तो इसलिए मैंने वीडियो को जो है वो फास्ट कर दिया है ताकि ज़्यादा टाइम जो है वेस्ट ना हो, क्योंकि वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। तो मैंने ये जो पेपर है पहले से ही ऑलरेडी काट के रखा हुआ था, तो सारे पेपर लगा के हमने इसमें कंप्लीट कर दिया।
तो ये है इस motor के कॉइल सेट, ये है स्टार्टिंग, ये वाला है स्टार्टिंग वाला कॉइल सेट और ये है रनिंग वाला कॉइल सेट। तो मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बता देता हूँ ताकि आप अगर न्यू वाइंडर है तो कंफ्यूज ना हो। देखिए हमारा जो Coil Pitch आता है motor का 6 8 10 12, तो ये एक सेट हो गया और ये एक सेट हो गया। तो इसमें भी 4 कॉइल है 6 8 10 12 की और इसमें भी 4 कॉइल है। अब यहाँ पे देखिए आप ये जो छोटी वाली कॉइल है इसका एक इनर वायर निकला है यहाँ पे, और इस बड़ी वाली कॉइल से जो आउटर वायर निकला है और इस वाली बड़ी कॉइल के आउटर वायर के साथ ये अखंड ज्वाइंट है, मतलब यानी इसके बीच में ज्वाइंट नहीं है। तो अगर अब न्यू वाइंडर है, अगर आपको ये नहीं समझ में आता है तो मैंने वाइंडिंग में इसको बताया है किस तरह से कनेक्शन ले सकते हैं आप। लेकिन आपको फिर भी अगर प्रॉब्लम जाता है तो आप क्या करिए, इसके दो अलग अलग सेट बना दीजिए। आपको इस तरह के कॉइल अगर नहीं आते हैं बना के तो डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा किस तरह से कॉइल बनाते हैं, तो आप इसको अलग अलग भी बना सकते हैं। तो इस तरह से आपका इस वाले सेट का एक आउटर और इनर निकलेगा और इस वाले सेट का भी एक इनर और आउटर निकलेगा। लेकिन यहाँ पर मैंने जो कॉमन बनाया है तो इसमें सिर्फ इनर इनर ही निकले हैं छोटे वाले कॉइल के। तो इस तरह से आप सेट बना सकते हैं। तो ये हो गया हमारा रनिंग वाले का, रनिंग वाले सेट से। और अब मैं आपको स्टार्टिंग वाले सेट दिखा देता हूँ। ये है स्टार्टिंग वाले सेट, ये भी सेम ही है उसी तरह। ये हमारी जो 1 से 8 वाली कॉइल है, क्योंकि इसकी पिच जो है वो 8 10 12 है, तो इसकी जो 8 वाली कॉइल है इस तरह से ये इसका इनर वायर निकला है और इसका भी आउटर आउटर जो है बड़ी वाली कॉइल का कॉमन है, मतलब लगा हुआ है। तो आप इसको काट के भी लगा सकते हैं अगर आपको नहीं समझ में आता है तो। वो तो हम वाइंडिंग में देख लेंगे इसको किस तरह से कनेक्शन लेना है। सेम इंस्टॉलेशन है दोनों कॉइल का। अगर आपने एक सेट देख लिया बिठाते किस तरह है तो आप दूसरा सेट भी आराम से बिठा सकते हैं, मतलब पूरी motor की वाइंडिंग कर सकते हैं। अब हम इस motor के अंदर वाइंडिंग करते हैं, मतलब ये कॉइल्स जो है स्लॉट में बिठाते हैं। तो आप कनेक्शन साइड जो है अब उस तरह से उस साइड में आपको कनेक्शन साइड रखना है। जैसे कि यहाँ पे होल दिख रहा है, ये यहाँ से कनेक्शन बाहर निकलता है, मतलब ये हमारा कनेक्शन साइड है। तो आपको और इस तरह से दो सेपरेटर पेपर काट लेना है जो कि हमारे कॉइल बिठाने के लिए काम में आएंगे, और आपको कॉइल सेट्स ले लेना है। मैंने दोनों भी ले लिया क्योंकि अखंड जॉइंट है तो इसलिए मैं पूरा सेट ले लिया यहाँ पे दोनों भी। तो मैं अभी जो है एक कोई भी आपको एक स्लॉट में बैठा देना है। जैसे कि मैं ये वाला स्लॉट ले लेता हूँ। हमें अभी 1 से 6 वाले में बिठाना है कॉइल और यहाँ से गिनना है आपको। देखिए जिस तरह से मैं गिन रहा हूँ, 1 2 3 4 5 6, तो हमारा 1 से 6 आता है यहाँ पे। तो पहले हम कोई भी एक स्लॉट में बिठा देते हैं, जैसे कि मैं ये वाले स्लॉट में बिठा देता हूँ। तो हमको अभी सबसे छोटी वाली कॉइल लेना है और इसका ये ध्यान रखना है इनर आउटर का। तो दोस्तों ये जो है वायर ये इसका इनर है इस वाले कॉइल का, तो हमें ये लेफ्ट साइड में रखना है। तो कॉइल को अब इस तरह से पलटा दीजिए और ये जो वायर है इस साइड में आना चाहिए, लेफ्ट वाले साइड में। तो हम इसके थोड़ा सा पतला कर लेना है इसे।
और इस साइड में आपका आउटर वायर आना चाहिए। तो ये इनर वायर देखिए इसका, अब मैं इसे बिठाता हूँ।
आप स्लॉट में सेपरेटर पेपर लगा के इस तरह से कॉइल को अच्छे से बिठा लीजिए। मैंने वीडियो थोड़ा फास्ट कर दिया।
आपका कॉइल बैठ जाने के बाद आपका देखिए दो तरह का पेपर आता है, एक तो ये पीवीसी पेपर है और एक ये कागज़ का पेपर आता है। तो हमें रहा है जो इस पर 1 से 8 वाला कॉइल आएगा जो कि स्टार्टिंग वाइंडिंग का है। तो हम अभी यहाँ पे हम छोटे वाले कॉइल के अंदर, क्योंकि इसके स्लॉट के अंदर एक और कॉइल आएगा, तो यहाँ पे हम ब्लैक पेपर यूज़ करेंगे। मैं ये ब्लैक पेपर इस तरह से फोल्ड करना है और लगा देना है इसमें।
तो हम इस वाले पार्ट को थोड़ा फास्ट कर देते हैं ताकि टाइम वेस्ट ना हो। इस तरह से हमारा एक कॉइल का साइड वो बैठ चुका है।
इसे हमें साइड कर देना है। इनर वायर जो है आपका लेफ्ट लेफ्ट साइड में आना चाहिए, जिस तरह से मेरा आया है। और हम इस कॉइल का दूसरा साइड बिठाते हैं, तो कहाँ पे बिठाना है वो देखिए। आपको जो जहाँ पे स्लॉट में बिठाया है अपने कॉइल, वहाँ से गिनना है आपको 1 से 6। जहाँ से 1 से 6 जो जिस उसमें भरेंगे वहाँ पे आपको बिठाना है। तो मैं अच्छे से दिखा देता हूँ। तो हमारा जो कॉइल है इस वाले स्लॉट में, तो हम यहाँ से गिनते हैं 1 2 3 4 5 और ये 6। तो हमारा इस वाले स्लॉट के अंदर 6 भर रहा है, 6 पीच। तो हम यहाँ पे बिठाएंगे और बीच में आपका 4 स्लॉट जो है वो खाली बचना चाहिए, जिस तरह से यहाँ पे बचिए 1 2 3 4। तो इस तरह से आपके 4 स्लॉट खाली बचना चाहिए। अगर आपने एक ये वाली छोटी कॉइल अगर सही बिठा दिया तो आपके जितने भी पूरे कॉइल्स है वो ऑटोमेटिक सही बैठेंगे, आपका पीच जो है वो गलत नहीं होगा। तो इसे बिठाते हैं हम।
कॉइल का जो वायर है वो बहुत ज़्यादा मोटा है और इसे लगेगा टाइम, इसलिए मैंने इसे फास्ट कर दिया।
ये कॉइल बैठ जाता है और यहाँ पे आपको इस तरह से ब्लैक पेपर लगा देना है और इसे आप सेव दे देना है अच्छे से।
कॉइल को अब अच्छे से सेप दे दीजिए ताकि ऊपर वाले जो कॉइल है वो अच्छे से बैठ सके।
अब हमारी 1 से 6 वाली कॉइल जो है वो बैठ के कंप्लीट हो गई। अब उसी के ऊपर जो स्लॉट खाली बचता है 1 से 8 वाली, वहाँ पे आपको पेपर लगा देना है। आपने एक कॉइल सही बिठा दिया, मतलब इस वाले 1 से 6 वाली कॉइल के बीच में अगर आपके 4 स्लॉट खाली बचते हैं, 1 से 6 में आपने ये सही बिठा दिया तो आपके 1 से 12 वाले तक पूरे कॉइल ऑटोमेटिक सही आएंगे, आपको गिनने का ज़रूरत नहीं है। आप चाहे तो गिन भी सकते हैं। तो मैं यहाँ पे 1 से 8 वाली बिठाऊंगा। तो हम ये 1 से 8 वाली कॉइल देखिए, मैंने ये जो कॉइल उठाया है 1 से 8 वाली है। तो आपको ये कनेक्शन का ध्यान रखना है, कनेक्शन किस तरह से लेना है वो मैं आपको अच्छे से बता देता हूँ। इस वाले कॉइल का ये तो इनर वाला है जो कि हमारा लेफ्ट लेफ्ट साइड में आना चाहिए, और ये राइट साइड के अंदर जो आप देख रहे हैं आउटर, इस वाले कॉइल से आउटर जो निकल रहा है और इस वाले कॉइल की साइड में जा रहा है, जो कि इस वाले कॉइल का ये साइड इनर है। तो ये जो साइड है हमें इस वाले स्लॉट में बैठाना है। ये जो साइड है मतलब इस कॉइल को इस तरह से करना है और आपका कनेक्शन जो है you type से होना चाहिए ऐसा, मतलब यहाँ से निकल के इस तरह से जाना चाहिए इस वाले स्लॉट में। तो हम इसे भी अच्छे से बिठा देते हैं। पतला करना है कॉइल को थोड़ा सा और अच्छे से इसे बैठाना है।
इस वाले वीडियो के पार्ट को भी मैंने थोड़ा फास्ट कर दिया है।
अब हमें ये जो कॉइल बैठ गया इस वाले साइड में, हमें ब्लैक पेपर यूज़ नहीं करना है। अब हमारे इसके ऊपर कोई कॉइल आने वाला नहीं है स्लॉट में, तो हमें अब यहाँ पे पीवीसी पेपर यूज़ करना है।
आप पेपर को अच्छे से स्लॉट में बिठा दीजिए।
तो हमारा जो एक साइड है वो बैठ के कंप्लीट हो गया। अब इसी वाले कॉइल के ऊपर जो ये स्लॉट खाली बचता है, यहाँ पे आपको ये वाला कॉइल बिठाना है।
कॉइल का ये साइड बिठाने के लिए टाइम लगेगा बहुत ज़्यादा, तो इसलिए इसको भी फास्ट कर दिया मैंने।
तो हमारा जो वो साइड कॉइल का बैठ गया है। अब वहाँ पे आपको इस तरह से पीवीसी पेपर लगाना है और इस कॉइल को अच्छे से सेप दे देना है बैठने के बाद। तो हमारा जो 1 से 8 वाला कॉइल है वो बैठ के कंप्लीट हो गया। अब इसी के ऊपर हमको 1 से 10 वाली कॉइल बिठाना है। तो उसी के ऊपर जो स्लॉट खाली बचता है आपको वहीं से स्टार्ट करना है। तो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ सेपरेटर पेपर और आपको 1 से 10 वाली कॉइल ले लेनी है। आप सिर्फ कनेक्शन समझिए, बिठा तो आप लेंगे कॉइल को। ये देखिए, ये जो 1 से 8 वाले का जो आउटर निकल रहा है और इस वाले कॉइल के इस वाले इनर वाले साइड में जा रहा है। तो हमारा जो ये वाला जो साइड है ये वाला इस वाले स्लॉट में आना चाहिए। तो आप क्या करिए, कॉइल को पकड़ के इस तरह से घुमाइए कि ये जो वायर है आपका नीचे जाना चाहिए, मतलब इस ऐसा इस साइड में। मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ, ऐसा इस तरह से जाना चाहिए। और जब कॉइल आप बिठा दोगे इस तरह से तो ये आपका you type connection बनना चाहिए, मतलब इधर से आउटर निकल रहा है और इस साइड में इनर जा रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए आपका कनेक्शन, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। कनेक्शन रॉन्ग हो जाएगा नहीं तो। आपका कनेक्शन ऐसा होना चाहिए, मतलब यहाँ से निकल के इस वाले कॉइल में इस तरह से जा रहा है और इस साइड से आउटर निकल जाएगा जो कि इस वाले स्लॉट में आएगा। तो इस वाले कॉइल को हम बिठाते हैं। तो इसको अच्छे से आप पहले पतला कर लीजिए। मेन कुछ नहीं है दोस्तों, सिर्फ इसके अंदर जो है ना वायर थोड़ा मोटा है, इस वजह से बिठाने के लिए थोड़ा भारी जा रहा है। लेकिन आप जो है कनेक्शन पे ध्यान रखिए, बिठा तो आप लोगे आसानी से, सिर्फ कनेक्शन आपका मेन है। कनेक्शन अगर सही आता है आपका तो motor घूमेगा नहीं, तो अगर गलत कर देंगे तो motor आपका घूमेगा नहीं। तो मैं इसको अच्छे से बिठाता हूँ। कॉइल बैठने के बाद आपको फिर से इस तरह से पेपर इस तरह से फोल्ड करना है और इसमें बिठा देना है स्लॉट में। अब motor को पलटा देना है और उसी 1 से 8 वाले के ऊपर जो ये स्लॉट खाली बचता है इसी में हमको ये बिठाना है, जो कि 1 से 10 पीच हो जाएगा हमारा। तो हम वहाँ सेपरेटर पेपर लगा देते हैं।
जहाँ पे कॉइल बिठाने के लिए टाइम लगता है वहाँ पे मैं वीडियो को जो है फास्ट कर देता हूँ।
तो हमारा एक कॉइल बैठ गया। फिर से आपको इसमें पीवीसी पेपर लगा लेना है। 5 या 7 नंबर का यूज़ कर सकते हो आप।
और इस कॉइल को अच्छे से शेप देते हैं।
शेप अच्छे से दीजिए आप, ताकि ऊपर वाले कॉइल भी जो है वो बैठ सके।
तो हमारा 1 से 10 वाली कॉइल भी बैठ चुकी है। हम 1 से 12 वाली बिठाएंगे। तो हम कनेक्शन समझ लेते हैं, बस कनेक्शन का ही प्रॉब्लम है, बाकी कुछ नहीं है। कनेक्शन या अगर आपको आता है सही से लेके तो आप motor को, कोई भी motor को rewinding कर सकते हैं, क्योंकि सिंगल फेस motor के अंदर इसी तरह के कनेक्शन आते हैं। तो देखिए ये 1 से 10 वाली जो कॉइल से हमारा ये आउटर वायर निकल रहा है ये वाला, इस वाली 1 से 12 वाली कॉइल के अंदर इस साइड में जा रहा है। तो ये वाला जो हो गया इसका इनर वाला साइड हो गया, ये कॉइल का जो साइड है ये इनर हो गया। आपको ये इनर वाला साइड है इस वाले स्लॉट में बिठाना है जो कि 1 से 10 वाली ऊपर जो खाली है। तो आपका जो कनेक्शन होना चाहिए ना वो इस तरह से होना चाहिए, you type से। देखिए जैसा कि ये नीचे से यू बन जा रहा है, इसका मतलब इधर से निकल रहा है और इस वाले साइड में जा रहा है। तो इस तरह से आपका you type connection बनना चाहिए। और ये इसका इनर से निकल के, ये आउटर से निकल के इनर में जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हम ये वाला साइड इस वाले स्लॉट में बिठाते हैं। तो चलिए मैं इसमें बिठाता हूँ। तो कॉइल को थोड़ा पतला कर लेना है ताकि ये अंदर जाए। अब सेपरेटर पेपर आपको स्लॉट में लगा देना है। आपको पीवीसी पेपर ले लेना है और उस स्लॉट में बिठा देना है कॉइल बैठने के बाद। एक साइड बैठने के बाद आपको motor को जो है पलटा देना है और इस वाले जो 1 से 10 वाली कॉइल के ऊपर ये स्लॉट जो खाली दिख रहा है इसी स्लॉट के अंदर हमको बिठाना है। तो मैं वहाँ पर लगा देता हूँ पेपर, सेपरेटर पेपर। ये इसलिए लगाना है ताकि अपना जो कॉइल है वो छिले नहीं, नहीं तो अगर आप न्यू वाइंडर है तो आप कॉइल को छील डालेंगे, पॉलिश अगर छिल जाएगा तो motor जो है वो जल जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा आपस में कॉइल वायर से उसके। तो कमड़ी की मदद से आप बिठाइए उसको आसानी से। आपको पीवीसी पेपर लेना है और उस स्लॉट में लगा देना है कॉइल बैठने के बाद में। फोल्ड करके उसको you type से आप फोल्ड कर सकते हैं उसको, और अच्छे से सेप दे देना है कॉइल को।
आपको एक साथ पूरा कॉइल जो है शेप नहीं देना है, थोड़े थोड़े करके तार शेप देना है आपको।
दूसरे वाला सेट जो है वो हमें इसी तरह से इंस्टॉल करना है। तो वो मैं आपको उसका एक कॉइल जो है बिठा के बताता हूँ, 1 से 6 वाली कैसी किस तरह आपको, वही अगर आपने सही बिठा दिया तो वाइंडिंग जो है आपको पूरा सही आएगा, उसमें कोई चेंज नहीं होगा या फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो हम motor को पलटा देते हैं।
आप देखिए आपको अब यहाँ से 1 से 6 वाली कॉइल बिठाना है। अभी इस वायर से कोई काम नहीं है, इसको ये लास्ट में देखेंगे जब ये वाली शर्ट का लास्ट कॉइल आएगा, इसे अभी साइड रख देना है, इसका कोई भी हमें काम नहीं है। तो मैं आपको ये देखिए यहाँ पर जो आपको यहाँ से स्लॉट गिन लेना है, यहाँ से ये 1 से 12 वाली स्लॉट है, तो आपको यहाँ से 1 से 4 गिनना है पहले, 1 2 3 4। जो 1 से 4 भरा है ये वाला, यहाँ पे आपको 1 से 6 वाली कॉइल बिठाना है। हमारे यहाँ पे आ जाएंगे 1 से 6 वाली, यहाँ पे आ जाएंगे 1 से 8 वाली, यहाँ पे आ जाएंगे 1 से 10 वाली और यहाँ पे आ जाएंगे 1 से 12 वाली। तो आपको 12, 10, 8 और 6। तो सबसे पहले आपको इस वाले स्लॉट के अंदर एक साइड बिठा देना है motor कॉइल का, 1 से 6 वाली का। और देख इधर यह ध्यान रखना है कि आपका जो इधर साइड में तीन तीन स्लॉट खाली बचना चाहिए दोनों साइड में, तो वो तो हम देखेंगे। तो पहले इसमें हम कॉइल बिठाते हैं। तो मैं अभी इसकी सबसे छोटी वाली कॉइल ले लेता हूँ। और आपको ये अगर कॉइल बना के नहीं आता है तो आप डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है किस तरह से कॉइल बनाते हैं। तो कॉइल को अच्छे से थोड़ा पहले थोड़ा पतला वतला कर लेना है। तो देखिए इस वाले कॉइल का जो है ये इनर वाला साइड है, तो हमें इनर वाला जो साइड है वो इस वाले स्लॉट में बिठाना है, क्योंकि हम लेफ्ट साइड से इनर इनर छोड़ रहे हैं और राइट साइड से आउटर आउटर। तो ये जो मेरे हाथ में इनर वाला वायर है हमें इस वाले स्लॉट में आना चाहिए, इसका आपको ध्यान रखना है। ये तुम्हारा अपना ये जो है motor का बहुत मेन कनेक्शन है, इसमें अगर आप चूकते हैं तो फिर आपका motor जो है वो रिवाइंड नहीं होगा बराबर, या फिर motor घूमेगा ही नहीं, या फिर जल जाएगा। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आपको। कॉइल तो हमने बिठा दिया इसके अंदर एक साइड। अब आपको यहाँ पे जो पेपर यूज़ करना है वो देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पे हमारा स्टार्टिंग वाले कॉइल का जो है वायर आए कॉइल आएगा ऊपर 1 से 8 वाला, तो हमें अभी इसमें ब्लैक पेपर यूज़ करना है। तो इस तरह से आप इसे फोल्ड कीजिए और इस वाले स्लॉट में बिठा दीजिए। अब हमें इसको 1 से 6 में बिठाना है कॉइल को, तो पहले हम इस वाले इनर वाले वायर को साइड में रख देते हैं, नहीं तो ये बीच में आड़ आएगा, परेशान कर रहा है। अब यहाँ से आप देखिए गिन लीजिए, जो इस वाले स्लॉट में हमने कॉइल बिठाया है, या तो आप यहाँ से 1 से 6 गिन लीजिए, या फिर इधर साइड में भी आप 3 स्लॉट खाली छोड़ दीजिए, जैसा कि ये 12 वाली कॉइल का, ये 10 वाली कॉइल का, ये 8 वाली कॉइल का और ये 6 वाली कॉइल का। तो हमारा बीच में भी देखिए 4 स्लॉट खाली बचता है। फिर यहाँ पे अगर बिठाएंगे 1 से 6 में तो ये 1 से 6 पीच हो जाएगा और बीच में 4 स्लॉट खाली बचेगा, और इधर 3 और इस साइड में 3 बचेगा। तो हम इस वाले स्लॉट में बिठा देते हैं कॉइल को। तो कॉइल बैठने के बाद में आपको वही ब्लैक पेपर यूज़ करना है वहाँ पे।
और इस कॉइल को अच्छे से सेव दे देना है। तो मैं इसे सेव दे देता हूँ। तो हमारा 1 से 6 वाली कॉइल बैठ चुकी है। अब हमें 1 से 8 वाली कॉइल बिठानी है, तो उसी के ऊपर जो स्लॉट खाली बचता है आपको उसी में बैठाना है, क्योंकि आपका जो अब ये ऑटोमेटिक सही आएगा 1 से 8, 1 से 10, 1 से 12 वाली कॉइल जो है। तो यहाँ पे आपको सेपरेटर पेपर लगा देना है, सिर्फ कनेक्शन का ध्यान रखना है। जिस तरह से हमने पहले वाला जो सेट बिठाया है उसी तरह से आपको ये वाला सेट बिठाना है। सेम इंस्टॉलेशन है, कोई चेंज नहीं है, बस आपको कनेक्शन का ध्यान रखना है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये इस कॉइल का आउटर है और इस वाले साइड में जा रहा है, इस वाले साइड का इनर वायर है, इस तरह से जा रहा है। तो आपको इस तरह से कॉइल को पलटा देना है। तो ये जो है हमारा इस साइड से you type connection बनना चाहिए, इस तरह से, जैसा कि यहाँ से निकल रहा है और इस वाले साइड में जा रहा है, you type connection बन गया। तो हमें ये जो साइड है इस वाले स्लॉट में बिठाना है। तो कॉइल को थोड़ा पतला कर लेते हैं और उसमें लगा देना है आपको ये वाइट वाला पेपर। उस कॉइल का एक वाला जो साइड है वो बैठ गया था। आप इसी 1 से 6 वाले के ऊपर जो स्लॉट खाली बचता है यहाँ पे आपको पेपर लगा देना है और उसी में आपको इस कॉइल का जो दूसरा साइड है बिठाना है। तो मैं ये 1 से 8 वाली, 1 से 10 वाली बिठा देता हूँ। मेन कनेक्शन 1 से 12 वाली पे है तो मैं आपको वो दिखाऊंगा, ठीक है। तो मैं अभी वीडियो स्किप कर देता हूँ। दोस्तों मैंने जो है इस वाले सेट के जो दो कॉइल बाकी थे वो मैंने बिठा दिया, लास्ट वाला कॉइल नहीं बिठाया। आपको मैं कनेक्शन बता रहा था इसका, ये कॉमन वाला किस तरह लेना है। और ये जो जितने भी कॉइल बिठाया वो सेम ही है जैसा हमने पहले वाला सेट बिठाया था, इसमें कोई चेंज नहीं है। जैसा पहले वाला सेट बिठाया उसी तरह से आपको ये वाले सेट भी बिठाना है। सिर्फ कनेक्शन जो है मेन वो यहाँ पर कन्फ्यूजन होता है, जो कि मेन बनता है यहाँ पे। तो पहले हम कॉइल को सीधा कर लेते हैं, अच्छे से ऐसे सही कर लेते हैं शेप में। आप देखिए सबसे पहले तो हमें सेपरेटर पेपर लगा देना है जो ये वाला स्लॉट खाली है हम, क्योंकि हम लेफ्ट लेफ्ट साइड वाइंडिंग कर रहे हैं ना, तो हमें वो पहले वहाँ पे लगा देना है सेपरेटर। आप ध्यान दीजिए यहाँ पे कनेक्शन पे, देखिए ये जो 1 से 10 वाला इस कॉइल का ये जो आउटर निकल रहा है और इस वाले कॉइल की इस वाले साइड में जा रहा है, जो कि इस वाले कॉइल का ये साइड इनर है, कॉइल का इनर है। तो हमें ये जो साइड है ना इस वाले स्लॉट में बिठाना है, मतलब ये कॉइल को आपको इस तरह से पलटा देना है। और ये देखिए नीचे से आपका you type connection बनना चाहिए, जैसे यहाँ से निकल रहा है इस वाले कॉइल से और इस वाले कॉइल के साइड में जा रहा है। और ये जो बड़ी वाली जो कॉइल देख रहे हैं आप इस वाले सेट की 1 से 12 वाली, और जिससे ये आउटर आ रहा है इधर से ये वाला, और जो ये 1 से 12 वाली जो कॉइल है और इस साइड में जो जा रहा है ये वाला जो साइड है इसका आउटर है। तो कॉइल को आपको इस तरह से पलटाना है। और जो ऊपर का कनेक्शन जो है आपका वो भी इस तरह से you type से होना चाहिए, मतलब इसमें से निकल के इस वाले साइड में वाले इस वाले स्लॉट में जाना चाहिए। तो आपको इस तरह से लेना है। तो नीचे वाला जो कनेक्शन है आपको ये वाले साइड में इस तरह से बिठाना है। देखिए अच्छे से आपको दिख रहा है ना, देखो एक मिनट में अच्छे से दिखा देता हूँ। ये ऊपर रहना चाहिए आपका, ये वाला जो आउटर का है, और ये जो आउटर टू इनर है वो आपका नीचे रहना चाहिए कनेक्शन। तो आप इस तरह से पतला कीजिए कॉइल को। अब हम इसके अंदर इंस्टॉल कर देते हैं, इसे बिठा देते हैं। कॉइल बैठ गया, सेपरेटर पेपर बाहर निकाल देना है और उसमें पीवीसी पेपर लगा देना है, जो कि ये है मेरे पास पीवीसी पेपर। जो आपका मेन कनेक्शन था आउटर आउटर का, उसमें कन्फ्यूजन होता है न्यू वाइंडर को, तो वो मैंने आपका दूर कर दिया। अब देखिए आपका कनेक्शन इस तरह से हो जाएगा। ये जो इस वाले कॉइल से जो आउटर निकल रहा है ये वाला, एक मिनट मैं अच्छे से दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ से आउटर निकल रहा है इस वाले कॉइल से, और इस वाले कॉइल के इस वाले साइड में आउटर जा रहा है। तो हम ये कॉइल का साइड बिठाते हैं और फिर देखते हैं इसे किस तरह दिखता है वो कनेक्शन। तो आपको सेपरेटर पेपर लगा देना है। आपका जो एक ही स्लॉट खाली बचता है लास्ट में, उसी में आपको ये बिठाना है। आपको इस पर पीवीसी पेपर लगा देना है कॉइल बैठने के बाद। फिर ऐसे हम पीछे वाले कॉइल को सेव दे देते हैं। आप देखिए कनेक्शन में आपको अच्छे से दिखाता हूँ। देखिए हमारा जो 1 से 10 वाली जो कॉइल थी ये वाली, यहाँ से ये निकल रहा है आउटर और इस वाले कॉइल के इनर साइड में जा रहा है। ये हो गया हमारा नीचे वाली कनेक्शन, 1 से 12 वाली कनेक्शन। अब ये देखिए जो 12 12 वाली जो कनेक्शन रहती है, अगर आप कॉइल अलग अलग बनाते थे तो यहाँ पे आपको जॉइंट लगाना पड़ता था, लेकिन ये अखंड हो गया। अब जैसा ये सेट अलग बना दिए, ये सेट अलग बना दिए, तो आपको बीच में जॉइंट लगाना पड़ता है। अगर आप दोनों सेट साथ में बना लेते हैं इस तरह से कॉमन कनेक्शन, तो आपको जॉइंट नहीं लगाना पड़ता है। तो देखिए ये जो यहाँ से निकल रहा है आउटर और इस वाले आउटर में कनेक्ट हो जा रहा है। इसी तरह से हमारा जो है वो ऊपर स्टार्टिंग वाली जो वाइंडिंग आएंगी वो भी इसी तरह से कनेक्शन होगा। तो हमें इसे अच्छे से सेप दे देना है और इसके ऊपर कॉटन टेप लगा देना है। तो मैं आपको कॉटन टेप बता दूंगा किस तरह लगाना है। पहले मैं इसे सेप दे देता हूँ अच्छे से।
तो दोनों साइड से आपको कॉटन टेप लगाना है। कॉटन टेप जो हमारा आता है कॉटन टेप इस तरह का, तो ये कॉटन टेप हमारे को लगाना है यहाँ पे। तो इस तरह से आप पट्टी काट लीजिए और इसे हम दोनों साइड लगाएंगे। तो उससे पहले हम थोड़ा सा इसको बीच में से काट लेते हैं। देखिए आपको कुछ इस तरह से लगा देना है अच्छे से। ये हमें इसलिए लगाना पड़ता है जो ऊपर का जो हमारा वाइंडिंग आएगा जो कि स्टार्टिंग वाला है वो कॉइल्स और रनिंग वाली कॉइल्स आपस में टच ना हो, तो हमारा जो motor का जो लाइफ है थोड़ा सा वो बढ़ जाएगा, यानी कि जो जलने के चांस है वो कम हो जाएंगे। तो इस तरह से आप अच्छे से इसे बिठा दीजिए। तो ये हम दोनों साइड लगा देंगे। तो मैंने जो पीछे जो साइड था वो मैंने कंप्लीट कर दिया, मैं आपको एक ही यहाँ पे लगा के दिखाया हूँ। देखिए कुछ इस तरह से हमारा इस साइड में भी लगेगा और इस साइड में भी। तो ये तो हो गया हमारा वाइंडिंग। अब दूसरे पार्ट में हम स्टार्टिंग वाले कॉइल किस तरह बिठाते हैं वो देखेंगे, और साथ ही कनेक्शन motor वाइंड करने के बाद में, motor winding करने के बाद में साथ में कनेक्शन देखेंगे कि यहाँ कॉमन किस तरह बनाना है। आप चाहे तो अंदर भी बना सकते हैं, लेकिन वो देखते हैं हम।